क्या आप जानते हैं कि technology दुनिया में बहुत ही बड़ी revolution लेके आ रही है और इस technology का main part है python programming language आप artificial intelligence देख ले, machine learning देख ले, deep learning देख ले, data science देख ले, websites देख ले कोई भी AI या IT का काम उठा के देख ले, उसमें python ज़रूर use हो रहे है दुनिया की बड़ी-बड़ी companies such as google, meta यानि के facebook, twitter यानि के x और amazon और microsoft जैसी companies जो है यह सब मिलके artificial intelligence के अंदर अच्छी खासी investment कर रही है और artificial intelligence का जो main काम है वो python के थू होता है आपने कोई model train करना हो या आपने किसी model को use करके कोई application develop करनी हो artificial intelligence के थू हो रहे है अब आप सोच रहे होंगे कि मुझे python क्यों सीखने है जबके chat gpt तो वहां पर मुझे सब कुछ code लिखके दे सकता है तो भई बात यह है किसी से काम करवाने से बहतर है आप खुद से सीखे chat gpt आपको code जरूर लिखके देता है लेकिन आपको अगर code की समझ नहीं है तो आप उस code को समझ नहीं पाएंगे और उस code को implement नहीं कर पाएंगे अगर कहीं पे code में error आ जाती तो आपको समझ नहीं आएगी तो इस वज़ा से Python खुद सीखे Python developers की पाकिस्तानी नहीं बलके international markets में भी बहुत स्यादा demand है आप UA की market उठाके देख लें आप Italy की market उठाके देख लें Europe की market उठाके देख लें Germany की market उठाके देख लें and even US, Canada, Australia, New Zealand and UK की markets में उठाके देख लें Python जो है वो highly paid salaried skill है ये एक ऐसी skill है जो आपको बहुत ही versatile जोगों पर देखनों को मिलेगी तो Python सिरफ coding नहीं है बलके coding के थुरू आप IT की problems को जब resolve करते हैं data की problems को जब resolve करते हैं तो आपका salary skill और भी ऊपर चला जाते है Python सीखना इंतहाई असान है इसकी syntax बहुत ही असान है अगर आपको पढ़ाने वाला बंदा असानी के साथ समझाते ही और ये अगर आप अपनी देशी उर्दू language जबान के अंदर सीखें तो क्या ही मज़े वाली बात है ना तो इसी वज़ा से मैं कहता हूँ कि Python को सीखना आज से ही शुरू करती है अब आप सोच रहा होंगे कि मैं तो biology का student हूँ या mathematics का student हूँ या stat पर रहा हूँ या मैंने bachelor's या master या even के PhD की हुई है different subjects के अंदर तो मुझे Python सीखना क्यों जरूरी है तो भई Python एक cross disciplinary language है general purpose language है हर field में चलती है जिस field में numbers है data है वहाँ पे उस data को analyze करने के लिए आपको Python की जरूरत कहीं न कहीं जरूर पड़ती है health care से लेके biological system से लेके engineering से लेके machine learning, artificial intelligence और भी कोई जितनी भी possibilities आप सोच ले सब में Python use हो रही है आप कहीं पे भी internationally apply करते हैं तो पहली skill जो वहाँ पे top notch की मांगते हैं वो होती है Python आप PhD का scholarship के लिए apply कर रहे है तो Python जरूरी है जॉब के लिए apply कर रहे है पाइथोन जरूरी है अगर आपने scale up करना है अपनी job को तो Python जरूरी है इवन कि free launching की market में जाने है तो Python की language जो है वो बहुत जरूरी है इस वज़ा से ये top notch skill है जो तकरीबन 70-80% job market का हिस्सा जो है वो Python की skill को require करता है Python developers यानि के Python के साथ काम करने वालों की salaries अच्छी खासी होती है पाकिस्तान में ही डेड़ लाग से लेके 5 लाग तक salary मिल सकती है अगर आप पाकिस्तान में रह के काम करें आप पाकिस्तान में जॉब भी कर सकते हैं प्लस अगर आप फ्री लाउंसिक करते हैं तो आप 5 लाग तक भी कमा सकते हैं लेकिन आपको उसके लिए अच्छी खासी मेहनत करने पड़ेगी अगर आप एक data scientist है एक machine learning engineer है या deep learning engineering सीख लेते हैं या लिंके python के साथ deep learning करना सीख चाते हैं तो आप international market को भी grab कर सकते हैं और international market में जाने के लिए आपको कुछ और करने की जुरूरत नहीं है सिरफ घर पे बैठके कम से कम 6 मा से 1 साल तक python सीखनी है वो भी data science के लिए तो आप believe me ये skill सीखने के बाद highly paid salaried person हो सकते हैं और अगर आप python सीखना चाते हैं तो python का चिल्ला जो बहुत जल्द स्टार्ट हो रहा है इसके अंदर enroll कर मैं इस course में हम आपको data science, machine learning, artificial intelligence, deep learning, rag based system, web app development and much more इसी एक course के अंदर सिखाने वाले हैं चालिस topics को हम cover करेंगे hence the name python का चिल्ला with Baba Amar मेरा नाम है Dr. Mahamad Amartafel और मैं आपको python के चिल्ला के अंदर जरूर सिखाऊंगा कि किस तरीके से python को आप apply कर सकते हैं in different skill sets इस course के अंदर आपको 24-7 support मिलेगी यानि कि Discord के server के अंदर आप कोई भी question किसी भी वकत पूछ पाएंगे plus आप हर second day हमारी class में आके question कर सकते हैं कभी कबार हम recorded lectures upload करेंगे and mostly हमारी live class हुआ करेगी हर second day और अगर आप इस video को later on देख रहे हैं जब हमारा python का चिल्ला complete हो चुका है you still have support from us आप इस में register करवाएं and then you will see the guidelines over there link मैंने description के अंदर भी दे दिया हुआ और comment section के अंदर भी है अब आप सोच रहे होंगे कि यह python का चिल्ला किस-किस के लिए है तो भाई वो लोग जो students है वो लोग जो अपने job के अंदर promotion चाहते है वो लोग जो researchers है वो लोग जो data science सीखना चाहते है वो लोग जो IT के लोग है लेकिन उन्हें data science का नहीं पता वो लोग जो mathematics के हैं biology के हैं statistics के हैं even though business के लोग जो है उनको ये course में ज़रूर enroll करवाना चाहिए age limit कोई नहीं है अगर आपको थोड़ा बहुत Excel चलाने आता है थोड़ी बहुत English आती है that's enough for this course coding का zero knowledge भी होगा तब भी आप इस course में आके बिल्कुल अच्छे से सीख पाएंगे अगर आप Python के इस course में enroll करवाना चाहते हैं तो अभी enroll करवाएं registration link मैंने description में भी दिया हुआ है comment section में मचूद है if you still have any question you can write down us at info at codanix.com जिन्होंने Python को सीखा हुआ है वो दुनिया बदल रहे हैं आप भी Python सिखें और खुद को बदलें अपनी कौम का मुस्तक्मिल बदलें see you in the course registration करवाने के लिए आप इस QR कोड को scan भी कर सकते हैं अभी वीडियो को यहीं पे pause करें और इस QR कोड को scan करके आप registration करवा सकते हैं